कोई भी व्यक्ति अपने कर्मों से बड़ा होता है, ना कि जन्म से। आज हम लोग दोस्तों बात करेंगे उस व्यक्ति के बारे में जिसे हम लोग आचार्य चाणक्य कहते हैं। तो याद रखिए, आज के नेताओं की आप पहले वाले नेताओं से कभी तुलना मत कीजिए, क्योंकि ज़मीन आसमान का फ़र्क पाएंगे आप लोग। आज के जो चाणक्य उभर रहे हैं, इन्हें चाणक्य मत कहिए, ठीक है, क्योंकि आज के चाणक्य और उस समय के चाणक्य में ज़मीन आसमान का फ़र्क है। याद रखिए, आपको याद होना चाहिए कि एक निम्न जाति के, यानी कि बहुत निचली जाति के व्यक्ति को उठाकर चाणक्य ने राजा बना दिया। आप समझ सकते हैं कि उसकी चतुरता के बारे में। एक बात हमेशा याद रखिए, ब्राह्मण का मतलब पंडित नहीं होता है कि पुजारी से लगा लेते हैं आप लोग। ब्राह्मण का मतलब होता है एक पढ़ा लिखा ज्ञानी व्यक्ति, फिर चाहे वो किसी भी जाति का हो, किसी भी धर्म का हो। इसलिए कहते हैं ना कि इन्हीं इन्हीं ने तो कहा है कि कोई भी व्यक्ति अपने कार्यों से बड़ा हो, महान होता है, यानी कि अपने कर्मों से बड़ा होता है, ना कि अपने जन्म से। आप देखते हैं कि कई जातियाँ बड़ी जातियाँ हैं जिसमें आप लोग देखेंगे कि हर तरह से तुच्छ काम किए जा रहे हैं, और कई निचली जातियों के व्यक्ति ऐसे भी मिलेंगे जो इतने महान काम करते हैं कि बड़ी जातियों से भी महान काम करते हैं। तो आप समझ सकते हैं। आज हम लोग इन्हीं के बारे में जानेंगे, आचार्य चाणक्य की के बारे में हम लोग बात करेंगे, इनका जीवन परिचय देखेंगे और इनके बारे में बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। आप अर्थशास्त्री कह लीजिए, फिर चाहे आप विद्वान कह लीजिए, फिर चाहे आप लोग पॉलिटिकल राजनीतिक राजनीतिज्ञ कह लीजिए, जो भी कहना हो, हर क्षेत्र में ये बढ़ चढ़ कर रहे हैं हमेशा। तो इनके बारे में पढ़ने से आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। क्या मिलेगा? बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। आचार्य चाणक्य जो कि विष्णुगुप्त के नाम से भी जाना जाता है और कौटिल्य के नाम से भी इन्हें जाना जाता है। वे एक महान दार्शनिक, अर्थशास्त्री, राजनेता, आप समझ रहे हैं, महान दार्शनिक, अर्थशास्त्री भी थे, राजनेता भी थे, एक बहुत बड़े विद्वान भी थे। उन्होंने भारतीय राजनीति ग्रंथ द अर्थशास्त्र लिखा। ऐसे भी कई बार आपका वनडे एग्जाम में पूछ लेता और कई बार आपका जनरल नॉलेज के लिए भी याद रखिए। अर्थशास्त्र किसकी, किसका ग्रंथ था? कौटिल्य साहब का। इस ग्रंथ में उन्होंने संपत्ति, अर्थशास्त्र और भौतिक सफलता के संबंध में उस समय तक के लगभग हर पहलू को भारत में लिखा। राजनीतिक विज्ञान, अर्थशास्त्र के क्षेत्र में विकास के लिए किए गए उनके महत्वपूर्ण योगदान की वजह से उन्हें इस क्षेत्र का विद्वान और अग्रणी माना जाता है। आप सोचिए कि आज के जो राजनेता हैं, इनकी बात नहीं कर रहा हूँ, पहले के जो राजनेता में एक क्वालिटी होनी चाहिए, यानी कि उसकी कर्तव्य होना चाहिए। आज से तेईस सौ साल पहले बता दिया था कौटिल्य ने कि इस तरह का नेता हमारे देश को आगे बढ़ा सकता है।
समझ रहे हैं? तो हमारा देश मतलब आज का नहीं है। आप सोच रहे हो कि हमारे देश को ये इन नेताओं ने संभाल के रखा हुआ है, कभी नहीं। आपने देखा इतने हमले हुए, मुस्लिम शासक आए, किस तरह से तहस नहस करते रहे, फिर भी हमारे देश को खत्म नहीं कर पाया कोई। आचार्य चाणक्य के महान विचारों को अगर अपने जीवन में उतार लिया जाए तो वाकई वाकई हमारा जीवन सफल हो सकता है। आचार्य चाणक्य ने अपनी बुद्धिमत्ता और कुशाग्र विचारों से कूटनीति और राजनीति की बेहद सरल व्याख्या की। भारतवर्ष में चाणक्य को एक समाज का सेवक और विद्वान माना जाता है। चाणक्य की नीतियों से कई विशाल साम्राज्य भी स्थापित किए गए। आज हम लोग जानेंगे इन्हीं के बारे में कि महान विद्वान चाणक्य के जीवन में और उनकी महानता के बारे में और उनके जीवन के संघर्षों के बारे में, वे कैसे गरीबी को पार कर, कर इतने प्रखर विद्वान बने। इसके साथ ही अनमोल विचार भी उनके हम लोग देखे, देखेंगे। ठीक है, तो सबसे पहले आप लोग देख लीजिए, ये है चाणक्य पिक्चर्स। जो धैर्यवान नहीं है उनका ना तो वर्तमान है ना ही भविष्य। भविष्य आप से यही तो कहता हूं कि आप कुछ भी काम कर रहे हैं उसमें धैर्य रखें, क्योंकि एक समय के बाद आपकी मेहनत भी काम लाएगी। कई लोग होते हैं, आपने देखा होगा कि जल्दी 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 जल्दी, उन्हें जल्दी जल्दी हाव भाव की रहती है। तो मेहनत करिए, आपको फल जरूर मिलेगा। अगर इनके हम लोग नाम की बात करें तो इनका नाम चाणक्य। जन्म की बात करें तो 350 ईसा पूर्व में, अनुमानित स्पष्ट नहीं है आपकी, याद रखिए कभी 375 भी बताया गया है, कभी आपका 400 ईसा पूर्व बताया गया है, तो ये क्लियर डेट नहीं है, ठीक है, याद रखिए 350 ईसा पूर्व में हुआ था। ईसा पूर्व का मतलब है, याद रखिए बीसी आप लोग बात करते हैं इसे ही ईसा पूर्व कहते हैं, और एडी जो कहते हैं इसे हम लोग ईस्वी कहते हैं। इसके लिए एक सीधा सा मतलब याद रखिए कि ईसा के जन्म के पूर्व की तिथि को हम लोग ईसा पूर्व कह देते हैं और ईसा के जन्म की तिथि की बात को हम लोग ईस्वी कह देते हैं, याद रखना। मृत्यु की बात करें इनकी डेथ तो 275 ईसा पूर्व में पाटलिपुत्र आधुनिक जिसे पटना में, में यहाँ हुई थी। पाटलिपुत्र अभी आपका ये पटना में है, भारत बिहार में, ठीक है। शैक्षणिक योग्यता की बात करें तो समाजशास्त्र, राजनीति, अर्थशास्त्र, दर्शन आदि का अध्ययन किया हुआ है। आप समझिए आज से वही 2300 साल पहले की बात है, समझ रहे हैं आप लोग। तब इस तरह की इतने विद्वान, इस तरह से पढ़ने वाले वो रहे हैं। वैवाहिक स्थिति की बात करें तो विवाहित थे।
पिता के नाम इनके ऋषि कानाक या फिर चैनिन, जैन ग्रंथ के अनुसार ये नाम है, और चन्नेश्वरी इनकी माता का नाम था। एक बात फिर से बोल रहा हूँ कि इनके नाम हो फिर चाहे इनका जन्म स्थान हो, इनके बारे में कुछ ही जैन ग्रंथों से या फिर बौद्ध ग्रंथों से हमें पता चलता है, क्योंकि आप समझ सकते हैं कि तेईस सौ साल पहले किसी को कुछ भी बता पाना उस बारे में संभव नहीं है। समझ रहे हैं? यहाँ उनका एक कोष्ठ दिया गया है, इसे भी देख लीजिए। भाग्य भी उन्हीं का साथ देता है जो कठिन से कठिन स्थितियों में भी अपने लक्ष्य के प्रति अडिग रहते हैं। ये सभी आप अगर आप छात्र हैं और अपने जीवन में संघर्ष कर रहे हैं तो ये आप अपने जीवन में लागू कर सकते हैं। ऐसे महान विचारों के प्रणेता महापंडित चाणक्य के जन्म के बारे में कुछ भी स्पष्ट नहीं है। फिर भी उनका बौद्ध धर्म के मुताबिक तीन सौ पचास ईसा पूर्व में तक्षशिला के कुटिल नामक एक ब्राह्मण वंश में हुआ था। उन्हें भारत का मैक्यावली भी कहा जाता है। क्या? मैक्यावली भी कहा जाता है। आपको बता दें कि आचार्य चाणक्य के जन्म के बारे में अलग-अलग मतभेद हैं। बताया ना आपको कि इनके बारे में क्लियर डेट का मालूम नहीं है। कुछ विद्वान उन्हें कौटिल कुटिल वंश का मानते हैं, इसलिए कहा जाता है कि कुटिल वंश में जन्म लेने की वजह से उनका नाम कौटिल पड़ा। जबकि कुछ विद्वानों की माने हम लोग तो अपने वे अपने उग्र और गुण स्वभाव की वजह से संत कौटिल्य के नाम से जाने गए। हम लोगों को इसके बारे में ज़्यादा नहीं पढ़ना है, बस हमें मालूम याद रखना चाहिए कि क्या था, किस कारण के, अब क्या सच है क्या गलत है ये तो उस समय वो भगवान जानते होंगे। समझ रहे हैं आप लोग, क्योंकि उस समय के इस, इस तरह के कोई प्रमाण नहीं है कि क्लियर बता सकें। जबकि कुछ विद्वानों की माने तो इस महान और यशस्वी विद्वान विद्वान का जन्म नेपाल की तराई में हुआ था, जबकि जैन धर्म के अनुसार उनकी जन्मस्थली मैसूर राज्य स्थित श्रवणबेलगोला को माना जाता है। ये आपका दक्षिण भारत में, ठीक है। जन्म स्थान को लेकर मुद्रा राक्षस के रचयिता के अनुसार उनके पिता को चमक कहा जाता था, इसलिए पिता के नाम के आधार पर उन्हें चाणक्य कहा जाने लगा है। चाणक्य का जन, का जन्म एक बेहद गरीब परिवार ब्राह्मण में परिवार में हुआ था। उन्होंने अपने बचपन में काफी गरीबी देखी, यहाँ तक कि गरीबी की वजह से कभी-कभी तो चाणक्य को खाना भी नसीब नहीं होता था, उन्हें भूख के पेट भी सोना पड़ता था। आप समझिए, अगर इतिहास में किसी ने काम किया है तो वो लोग वही रहे हैं जो बहुत बुरी स्थिति से निकले हुए, उन्हीं का नाम इतिहास में आज भी याद रखा जाता है। वो कहते हैं ना कि आसानी से मिलने वाला इतना अच्छा नहीं होता है। आप समझिए कि उसी आदमी को याद रखते हैं इतिहास, और हर कोई उसी के बारे में जानना जानता है जिसे हजारों असफलताएं मिलने के बाद, बहुत बुरी तरह से टूटने के बाद वो सफल हो, तभी उसी व्यक्ति को हर कोई याद रखता है। और आपको इनके जो विचार रहे हैं उनके बारे में जानना चाहिए, इनकी ज़िंदगी जो रही है उसके बारे में जानिए ना। आप समझिए इनके कैसे नाम पड़ा, क्यों नाम पड़ा, इसके बारे में दो चार पॉइंट आपको याद रखना है, ज़्यादा उलझना नहीं है इनकी ज़िंदगी के बारे में, ठीक है। अब आप सोचिए कि आज से कुछ साल पहले आपके आपके जो दादा परदादा थे उनसे कुछ जानकारी में के बारे में हम लोग पूछते तो वो कहते साइंस के बारे में कुछ मालूम नहीं, साइंस से उड़ा नहीं जा सकता है, ऐसा नहीं हो सकता, वैसा नहीं हो सकता है। लेकिन आज हम लोग देख रहे हैं कि हम लोग उड़ रहे हैं, हवाई जहाज़ों में चल रहे हैं, तो हो सकता है कल और अच्छी तकनीक उपलब्ध हो। तो इसीलिए है क्योंकि उस समय ऐसी कोई तकनीक नहीं थी कि क्लियर जे आप लोग डेट रख सकें उनकी। आज भी मैं कई ऐसे लोगों को जानता हूँ, मैं खुद जानता हूँ कि हमें खुद अपनी डेट ऑफ बर्थ याद नहीं क्लियर, और जहाँ लिखवाते हैं घर वाले उसे भी वो वो भूल जाता है, वो भी पंडित जी कहीं चल बसते हैं। तो आपने देखा होगा वही डेट आप लोग यूज करने लगते हैं जो आपकी मार्कशीट में चढ़ जाती है, ठीक है। चाणक्य बचपन से ही क्रोधी और जिद्दी स्वभाव के बच्चे थे। उन्हें स्वभाव स्वभाव के कारण ही उन्होंने नंदवंश का विनाश करने का फैसला किया। आपको बता दें कि चाणक्य शुरू से ही साधारण जीवन यापन करने में यकीन करते थे। उनके बारे में कहा जाता है कि महामंत्री का पद और राजश्री हाट ठाठ होते हुए भी इन्होंने मोह माया का फायदा कभी नहीं उठाया। चाणक्य को धन यश मोह का लोभ नहीं था। कौटिल्य ने अपने जीवन में कई उतार चढ़ाव भी देखे। उनके जीवन के संघर्ष और उनके नेक विचारों ने उन्हें एक महान विद्वान बनाया है। आप लोगों से कई बार मैं बोल भी चुका है चुका हूँ कि याद रखिए कि अब आप अगर मुझे लगता है कि आप अपना साम्राज्य नहीं बना सकते हैं तो आपको मुझे नहीं लगता है कि आपको अधिकार है कि आप किसी के साम्राज्य पर शासन करें। मेरा कहने का मतलब है कि ठीक है, आप देखिए हर कोई सहायता लेता है माँ बाप, घर परिवार, भाई बहन सबकी आगे बढ़ने में, लेकिन आप सोचें कि उनकी ही प्रॉपर्टी पर आप लोग शासन करने लगे तो मुझे नहीं लगता है कि आपका मन कभी गवाही देगा। भगवान आपको माफ करें। एक गरीब घर में पैदा होना कोई गलत बात नहीं है, लेकिन गरीब घर में मरना ये सबसे बड़े पाप की बात है। क्योंकि आप जानते हैं कि गरीब घर में पैदा होना आपके हाथ में नहीं है, लेकिन गरीब घर में मरना आपके हाथ में है। क्योंकि आप सोचते हैं आप मेहनत करिए, आगे निकल कर आ सकते हैं आप लोग, और अपनी गरीबी को अमीर में भी बदल सकते हैं।
चाणक्य की शिक्षा दीक्षा की अगर हम लोग बात करें तो महान विद्वान चाणक्य की शिक्षा दीक्षा प्रसिद्ध नालंदा विश्वविद्यालय में हुई थी। ये आपका याद रखिए, प्राचीन भारत में, प्राचीन काल में ये नालंदा विश्वविद्यालय बहुत फेमस हुआ करता है। वे बचपन से ही विलक्षण प्रतिभा के धनी और एक होनहार छात्र थे। उनके पढ़ने में गहन, उनकी पढ़ने में गहन रुचि थी। वहीं कुछ ग्रंथों के मुताबिक चाणक्य ने तक्षशिला में शिक्षा ग्रहण की। आप समझ रहे हैं, कई आपके जो ग्रंथ हैं वो बताते हैं कि नालंदा में इन्होंने शिक्षा ग्रहण की और कई बताते हैं कि तक्षशिला में इन्होंने शिक्षा ग्रहण की, क्योंकि उस समय यही विद्यालय आपके फेमस थे, उस समय चर्चित थे। आपको बता दें कि तक्षशिला एक उत्तर पश्चिमी प्राचीन भारत में शिक्षण का प्राचीन केंद्र था। ब्राह्मण परिवार में पैदा हुए चाणक्य को अर्थशास्त्र, राजनीति, युद्ध रणनीतियों, दवा और ज्योतिष जैसी कई विषयों की अच्छी और गहरी जानकारी थी। वे इन विषयों के विद्वान थे और एक, एक व्यक्ति का इतने क्षेत्रों में विशेषज्ञ होना बहुत बड़ी बात हो जाती है। आज तो आप देख रहे हैं कि एक व्यक्ति एक ही क्षेत्र में सफल नहीं होता है। यह भी माना जाता है कि वे ग्रीक और फारसी भी जानते थे। इसके अलावा उन्हें वेदों और साहित्य का भी अच्छा ज्ञान था। अपनी पढ़ाई पूरी करने के बाद वे तक्षशिला में राजनीतिक विद्वान और अर्थशास्त्र के प्रोफेसर बन गए। उसके बाद वे सम्राट चंद्रगुप्त के भरोसेमंद सहयोगी भी बन गए। ये सम्राट चंद्रगुप्त मौर्य वही है, याद रखिए, जिसकी बात की जाती है कि एक बहुत निचली व्यक्ति का, निचले तबके का व्यक्ति था, इसे उठाकर इन्होंने राजा बना दिया। समझ रहे हैं? अब बात करते हैं वे घटनाएं जिन्होंने चाणक्य का जीवन ही बदल दिया और इतनी महानता हासिल की उसके बाद इन्होंने इतनी चर्चा में आए। चाणक्य एक कुशल और महान चरित्र वाले व्यक्ति थे। इसके साथ ही वे एक महान शिक्षक भी थे। अपने महान विचारों और महान नीतियों से वे काफी लोकप्रिय हुए। उनकी ख्याति सातवें आसमान पर थी, लेकिन इस दौरान ऐसी दो घटनाएं घटी कि आश्चर्य चा-, आचार्य चाणक्य का पूरा जीवन ही बदल दिया। ये दो घटनाएं कौन सी थी? पहली घटना इसमें शामिल थी कि भारत पर सिकंदर का आक्रमण और तत्कालीन छोटे राज्यों की हार होती है। आप जानते हैं कि भारत पर सिकंदर का आक्रमण होता है और उसी समय सोचिए आप लोग कि जो भी छोटे-छोटे राज्य हुआ करते थे, पहले क्या होता था कि राज्य अलग-अलग अपने-अपने मतलब के लिए रह रहा करते थे, तो उसी समय उनकी हार हो गई, क्योंकि एक साथ नहीं मिलकर लड़ गए तो वो हार जाएंगे। और एक बात है सिकंदर आक्रमण की बात है आपकी 325-26 ईसा पूर्व की समय की बात की जा रही है। दूसरी घटना की अगर हम बात करें तो मगध के शासक द्वारा कौटिल्य का किया गया अपमान।
एक घनानंद आपने सुना है ना, उसके द्वारा किया गया कौटिल्य का अपमान। ये दोनों उनके जीवन की बहुत बड़ी घटनाएं थी। ऊपर लिखी गई दो घटनाएं उनके जीवन की ऐसी घटनाएं हैं जिनकी वजह से कौटिल्य ने देश की एकता और अखंडता की रक्षा करने का संकल्प लिया। उन्होंने शिक्षक बनकर बच्चों को पढ़ाने के बजाय देश के शासकों को शिक्षित करने और उचित नीतियों को सिखाने का फैसला लिया। वे अपने दृढ़ संकल्प के साथ घर से निकल पड़े। आप ही सोचिए कि आपके देश में अभी देखते हैं कि कितनी बुरी तरह से शिक्षा एक बड़े तबके के लिए कही जा सकती है। उनके बड़े तबके के लिए आप लोग देखते हैं कि वीआईपी स्कूल है, वीआईपी हॉस्पिटल है। आप सोचिए कि अगर पढ़ा लिखा देश का राष्ट्रपति हो, प्रधानमंत्री हो, इसे आप लोग दिल्ली में देख सकते हैं। अरविंद केजरीवाल ने ऐसा नहीं है कि देखिए काम नहीं किया है। अगर उसने काम नहीं किया होता तो दूसरी बार जनता इतनी तगड़े से कभी ना जिताती। अभी मैंने रिजल्ट देखा वहाँ का, तो सरकारी स्कूल का रिजल्ट संतानवे, कितना? संतानवे से अंठानवे परसेंट रहा है। आप समझ सकते हैं कि ये सरकारी स्कूल का रिजल्ट है और बाकी राज्यों में देख लीजिए कहीं भी इतना रिजल्ट सरकारी स्कूल के बच्चे का कभी नहीं मिलेगा। और स्वास्थ्य की व्यवस्था आपने सुनी होगी कई बार कि जो दिल्ली सरकार के स्वास्थ्य विभाग हैं, अस्पताल हैं, उसमें बाहर से भी लोग इलाज करवाने के लिए आते हैं, इतनी बेहतर सुविधाएं वहाँ दी गई हैं। तो ये याद रखिए, एक पढ़ा लिखा कोई भी नेता हो, वो देश को आगे ले जाने में हर संभव कोशिश करेगा। वो कभी अंधविश्वासों में नहीं जनता को ढकेलेगा, क्योंकि आप जानते हैं कि अब हम उस सदी में, इक्कीसवीं सदी में पहुंच चुके हैं जहां हमें अंधविश्वासों की बजाय विज्ञान में उलझना बेहतर है और यही देश को आगे ले जा सकते हैं। आपको बता दें कि जब भारत पर सिकंदर ने आक्रमण किया तो उस समय चाणक्य तक्षशिला में प्रिंसिपल थे। ये उस समय की बात है जब तक्षशिला और गंधार के सम्राट आम्भी ने सिकंदर से समझौता कर लिया था। चाणक्य ने भारत की संस्कृति को बचाने के लिए सभी राजाओं से आग्रह किया, लेकिन उस समय सिकंदर ने सिकंदर से लड़ने कोई नहीं आया उस समय, जिसके बाद पुरु ने सिकंदर से युद्ध किया लेकिन वे हार गए। उस समय मगध अच्छा खासा, जो मगध राज्य था, अच्छा खासा शक्तिशाली राज्य था। तो याद रखिए उस समय कहा जाता है कि ये सबसे अमीर शासक था घनानंद यहाँ का। उसके पड़ोसी राज्यों की इस राज्य पर नजर थी, जिसको देखते हुए देश हित की रक्षा के लिए विष्णुगुप्त यानी चाणक्य ने मगध के तत्कालीन सम्राट घनानंद से सिकंदर के प्रभाव को रोकने के लिए सहायता मांगी। लेकिन आपने देखा होगा कि किस तरह से बेइज्जत किया जाता है।
लेकिन भोग भोग विलास एवं शक्ति के घमंड में चूर घनानंद ने चाणक्य के इस प्रस्ताव को ठुकरा दिया। उसने कहा कि पंडित हो और अपनी चोटी का भी ध्यान रखो, युद्ध करना राजा का काम है और तुम पंडित ही हो, पंडित हो, सिर्फ पंडिताई करो। इस तरह से ताने दिए घनानंद ने और उन्हें निकाल दिया वहां से अपने सभा से। एक बात हमेशा याद रखिए कि अगर व्यक्ति गरीबी में, मुझे रखता है गरीबी में रहता है तो इंसानियत अपनी बरकरार रखता है, लेकिन कुछ ही लोग हैं जो अमीर होने के बाद भी अपनी इंसानियत बरकरार रखे हुए हैं। वरना अक्सर क्या होता है कि थोड़ी पहुंच बढ़ती है उनकी, तरक्की मिलती है, अपनी औकात भूल जाते हैं। समझ रहे हैं आप लोग? तो कुछ ही लोग होते हैं और उन्हीं को भगवान खुशी रहता है और भगवान सोचता है कि उन्हें इंसान का जन्म देकर उसने कोई गलती नहीं की। क्योंकि आप सोचिए कि आप हैवान बनकर अगर 200 साल भी जी जाएं तो कोई फर्क नहीं पड़ता, कौन आपको याद रखेगा। 135 करोड़ जनसंख्या, 140 करोड़ जनसंख्या पहुंच चुकी है, किस किस को याद रखेगा? उसी को याद रखता है इतिहास जो उस लायक कुछ करके जाता है, अपने से ज़्यादा दूसरों के लिए जीता है। अभी मैं कहीं कहाँ पढ़ रहा था कहीं आर्टिकल में कि जन्म का ये मतलब नहीं है कि अपना परिवार एक पैदा करना, बच्चे पैदा करना, एक काम तो आप अपना पेट भरना, एक काम तो पशु भी कर रहे हैं। तो आपसे स्थिति बेहतर तो पशुओं की है कि दूसरों के साथ गलत तो नहीं कर रहे हैं, दूसरों को रुला तो नहीं रहे हैं, वो भी तो यही कर रहे हैं। देखिए गाय जन्म देती है बच्चे को, आपको दूध देती है, कम से कम आपको दूध देकर वो अपना धर्म तो निभा रही है और अपने ज़िंदगी भर उसकी यही इसी में निकल जाती है। तो हम भी तो वही कर रहे हैं, अपने मतलब के लिए बच्चे दो चार दस पैदा कर देना है और अपने परिवार का परिवार का ख्याल रखते रखते मौत के मुँह में एक दिन चला जाना। पड़ोसी को अगर दस रुपये की भी ज़रूरत है तो हम लोग कभी उसकी मदद नहीं करेंगे। कोई गरीब का बच्चा अगर दस रुपये मांगता है तो उसे हम लोग कभी नहीं देंगे। और अपना बच्चा अगर दीपावली दीपावली पर दस हज़ार के भी पटाखे जला देता है तो हम खुश होते हैं। आगे बढ़ते हैं, छोड़िए इंसानियत की, अब बाकी इंसानियत और राजनेता दो शब्द ऐसे बचे हुए हैं जिनका कर्तव्य क्या था ये आप किताबों में ही अच्छा लगता है, बाहर हकीकत दुनिया में पूरी तरह से बदल चुकी है। इसी समय जब उनकी घनानंद ने बेइज्जती की तो उसी समय चाणक्य ने नंद साम्राज्य का विनाश करने की प्रतिज्ञा ली। अब बात करते हैं हम लोग चाणक्य और चंद्रगुप्त की। चाणक्य और चंद्रगुप्त का गहरा संबंध है। चाणक्य चंद्रगुप्त के साम्राज्य के महामंत्री थे और उन्होंने ही चंद्रगुप्त का साम्राज्य स्थापित करने में उनकी मदद की थी। इस व्यक्ति को कह सकते हैं आप लोग कि देखिए कितना अच्छा विद्वान था कि एक बिल्कुल निचले तबके से, यानी कि जिसका कोई बैकग्राउंड ना हो, उसे ले जाकर शीर्ष नेतृत्व संभालने को देश का प्रधानमंत्री बना दे इस तरह से। और आज तो आप देखिए कि आपके अगर देखिए मैं कहीं पढ़ रहा था अभी, फिर से बताता हूँ कि सबके पास इतना मतलब दिमाग है कि वो कुछ भी कर सकता है, बस लेकिन उसे अवसर तो मिलना चाहिए करने के लिए। अब जैसे आपके पास दिमाग है और आपके पास योग्यता है कि आप देश को बेहतर चला सकते हैं इन सभी नेताओं से, समझ रहे हैं, लेकिन आपको उस पद को मिलना तो चाहिए, तभी तो चलाएंगे आप लोग। लेकिन आप देखते हैं कि उन्हीं के बेटा, नेता के बेटा को, नेता के बेटा को मिलता रहता है और देश इसी तरह गड्ढे में जाता रहता है, समझ रहे हैं। तो अब कहा जाए, ये कह दें कि आपका दिमाग कमजोर है, तो ऐसा भी नहीं है। आपका दिमाग है, उनसे तेज है, आप उनसे ज़्यादा परफॉर्मेंस दे सकते हैं, देश को आगे ले जा सकते हैं। लेकिन आपको वहाँ मिले तो, वो राजगद्दी संभालने को मिले तब तो करेंगे आप। यहाँ से नीचे बैठकर तो आप कर नहीं सकते हैं, और बीच नीचे बैठकर आप लोग चिल्लाएंगे तो आपको जेल में डलवा दिया जाएगा या फिर आपको बुरी तरह से पिटवाया जाएगा। समझ में आया? मैंने इसीलिए सोचा है कि आपका प्राचीन भारत से लेकर पूरे मध्यकालीन, फिर पूरे आधुनिक काल, सभी के हम लोग Biography कवर करेंगे। आपके सभी प्रधानमंत्रियों, राष्ट्रपतियों और चर्चित व्यक्ति हैं, उनके बारे में भी हम लोग बात कर चुके हैं। अभी कुछ ही दिन पहले आपके अन्ना हजारे के बारे में बात की थी हम लोगों ने। बहुत महान व्यक्ति हैं अन्ना हजारे, जिन्होंने अपना देश को पूरा जीवन सौंप दिया। उसके बाद भी अगर उनके हम लोग विचार समझें तो बहुत कुछ कहते हैं उनके विचार, और उनके विचार हम लोगों को दोषी ठहराते हैं, यानी कि कहने के मतलब वोटरों को दोषी ठहराते हैं कि हमारे यहाँ की जनता जागरूक नहीं है, हमारे यहाँ के वोटर जागरूक नहीं है। तो देखिए उनकी भी Biography देखिए, और भी जितने महान राजा हुए हैं, मुझे लगता है कि आप लोगों को बता देना चाहिए उनके बारे में, उनके बारे में भी हम लोग बात करते रहेंगे, ठीक है। दरअसल नंद साम्राज्य के शासक द्वारा अपमान के बाद चाणक्य अपनी प्रतिज्ञा को सार्थक करने के लिए निकल पड़ते हैं। इसके लिए उन्होंने चंद्रगुप्त को अपना शिष्य बनाया। चाणक्य उस समय चंद्रगुप्त की प्रतिभा को समझ गए, इसलिए उन्होंने चंद्रगुप्त को नंद साम्राज्य के शासक से बदला लेने के लिए चुना। जब चाणक्य की चंद्रगुप्त मौर्य से मुलाकात हुई तब चंद्रगुप्त महज नौ साल के थे। कितने? आप सोचिए कि नौ साल के बच्चे को उन्होंने समझ लिया कि ये कुछ कर सकता है। इसके बाद चाणक्य ने अपने विलक्षण ज्ञान से चंद्रगुप्त को प्राविधिक विषयों और व्यवहारिक तथा प्राविधिक कलाओं की शिक्षा दी। वही आपको बताता है, बता दें कि चाणक्य ने चंद्रगुप्त को चुनने का फैसला इसलिए लिया क्योंकि उस समय कुछ मुख्य शासक जातियां ही थीं जिसमें शाक मौर्य का प्रभाव ज्यादा था। वहीं चंद्रगुप्त उसी गढ़ के प्रमुख का पुत्र था, जिसके बाद चाणक्य ने उसे अपना शिष्य बना लिया और उसके साथ एक नए साम्राज्य की स्थापना की।
चाणक्य की नीतियों से नंद साम्राज्य का पतन और मौर्य साम्राज्य की स्थापना किस तरह से हुई। शक्तिशाली और घमंड में चूर नंदवंश का राजा घनानंद को, जो कि अपनी शक्ति का गलत इस्तेमाल करता था, जिसने यशस्वी और महान दार्शनिक चाणक्य का अपना अपमान किया था, जिसके बाद चाणक्य ने चंद्रगुप्त के साथ मिलकर अपनी नीतियों से नंदवंश की का पतन किया। एक बात आप लोग आज जिन नेताओं को आप लोग देख रहे हैं, जिन्हें आप अपना आइडियल पुरुष मानते हैं, जिनकी आप लोग अंधभक्ति करते रहते हैं, यही हाल था घनानंद का कि स्त्रियों से सत्संग, स्त्रियों को घर बुलाना और उनके मतलब आप समझ सकते हैं कि शराब में डूबा रहना। कोई भी ऐसी अच्छाई नहीं थी घनानंद में जिससे वो राजा कहा जा सके। जिस तरह आप देखते हैं कि नेता, आजकल के नेता को आप देखिए कि वही सबसे बड़े पद मिलेगा उस नेता को जिसने बलात्कार किए हों, जिसने डकैती डाली हो, जिसने मर्डर किए हों। तो आप समझ सकते हैं कि एक दुष्ट शासक उस समय जो घनानंद था, उसी समय आज के कई नेता इस तरह के कित्ते में शामिल हैं आपके। आचार्य चाणक्य और चंद्रगुप्त मौर्य ने नंद साम्राज्य के पतन के मकसद को लेकर कुछ अन्य शक्तिशाली शासकों के साथ गठबंधन बनाए थे। आपको बता दें कि आचार्य चाणक्य विलक्षण प्रतिभा से भरे एक बेहद बुद्धिमान और चतुर व्यक्ति थे। उन्होंने अपनी चालाकी से कुछ मनोरंजन युद्ध रणनीतियों को तैयार किया और बाद में उन्होंने मगध के क्षेत्र मगध क्षेत्र के पाटलिपुत्र में नंद नंदावंश का पतन किया और जीत हासिल की। वहीं नंद साम्राज्य की आखिरी शासक की हार के बाद नंद साम्राज्य का पतन हो जाता है और उन्होंने चंद्रगुप्त मौर्य के साथ मिलकर एक नए साम्राज्य, जिसे हम लोग मौर्य साम्राज्य कहते हैं, इसकी स्थापना की। चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार में उन्होंने राजनीतिक सलाहकार बनकर अपनी सेवाएं दी। आप समझ सकते हैं कि एक पूरा करता धरता रहता है, उसके बाद फिर भी वो सलाहकार ही रहता है, वो किसी पद को नहीं लेता है। समझ रहे हैं? एक गुरु हुआ करते थे। चाणक्य की मौर्य साम्राज्य के विस्तार में अहम भूमिका रही है। चाणक्य की मौर्य साम्राज्य के विस्तार में जो फैला विस्तार हुआ उसका, उसमें इनका बहुत बड़ा योगदान रहा है। चाणक्य के मार्गदर्शन से मौर्य साम्राज्य सम्राट चंद्रगुप्त मौर्य गंधार में स्थित, जो कि वर्तमान समय में अफगानिस्तान में अलेक्जेंडर द ग्रेट के जनरलों को हराने के लिए आगे बढ़े। बुद्धिमान और निर्मम चाणक्य ने अपनी महान नीतियों से चंद्रगुप्त मौर्य के साम्राज्य को उस समय के सबसे सबसे शक्तिशाली साम्राज्यों में बदलने में अपनी एक महत्वपूर्ण भूमिका भी निभाई। चाणक्य की नीतियों से मौर्य साम्राज्य का विस्तार पश्चिम में सिंधु नदी से, पश्चिम में सिंधु नदी से पूर्व में आपका बंगाल की खाड़ी तक किया गया और बाद में मौर्य साम्राज्य ने पंजाब पर भी अपना नियंत्रण कर लिया। इस तरह से मौर्य साम्राज्य का विस्तार पूरे भारत में किया गया।
अनेक विषयों में जानकार और महान विद्वान चाणक्य ने भारतीय राजनीतिक ग्रंथ अर्थशास्त्र भी लिखा है। ये भी बहुत फेमस किताब है इनकी, जिसमें भारत की उस समय की आर्थिक स्थिति, राजनीतिक और सामाजिक नीतियों की व्याख्या समेत अन्य महत्वपूर्ण विषयों की जानकारी दी गई है। लेकिन हमारे यहाँ के नेता, हमारे यहाँ की राजनीति में इसका कम ही उपयोग किया जाता है, समझ रहे हैं? क्योंकि हमारे नेता आजकल अपने कर्तव्य को निभाना ही नहीं चाहते हैं। उनका क्या कर्तव्य है वो उसे भूल कर ही काम करना चाहते हैं। उससे शर्म, उससे बड़ी शर्म वाली बात हम लोगों को खुद रखनी चाहिए कि हम उस व्यक्ति को नेता बना रहे हैं जिनकी औकात कुछ करने लायक नहीं है, समझ रहे हैं? एक ग्रंथ एक ग्रंथ चाणक्य ने इसलिए लिखा था ताकि राज्य के शासकों को इस बात की जानकारी हो सके कि युद्ध और अकाल महामारी के समय राज्य का प्रबंधन कैसे किया जाए। जैन ग्रंथों में वर्णित एक लोकप्रिय किंवदंती के अनुसार चाणक्य सम्राट चंद्रगुप्त के भोजन में जहर की छोटी खुराक को मिलाते थे, जिससे मौर्य वंश के सम्राट की दुश्मनी द्वारा संभावित जहरीले प्रयासों के खिलाफ मजबूती बन सके और वे अपने प्राणों की रक्षा कर सकें। इसे आप लोग इस तरह से ले सकते हैं कि आपने देखा होगा कि पोलियो का टीका लगाया जाता है आपको बचपन में। क्यों लगाया जाता है? कि आगे चलकर अगर पोलियो आपको होता है, पोलियो वायरस आप पर अटैक करता है, तो उस समय आपकी रक्षा हो सके, इसी के लिए आपको पहले से ही एक डोज दे दिया जाता है। वहीं इस बात की जानकारी में मिलती है सम्राट चंद्रगुप्त मौर्य को मौर्य को नहीं थी, इसलिए उन्होंने अपना खाना अपनी गर्भवती रानी दुधा को खिला दिया। और आपको बता दें कि उस समय रानी के गर्भ के आखिरी दिन चल रहे थे, वे कुछ दिन बाद ही बच्चे को जन्म देने योग्य थी। जैसे कि आपको पता है कि वो अपन, मतलब चंद्रगुप्त मौर्य को थोड़ा विष देते रहते थे भोजन में, लेकिन इसकी जानकारी चंद्रगुप्त मौर्य को नहीं थी। तो उन्होंने क्या किया कि अपनी जो बीवी थी उनकी रानी दुर्धरा, उनको वो थाली खिला देते हैं। इससे क्या होता है कि उनकी हालत बिगड़ने लगती है, क्योंकि चंद्रगुप्त मौर्य साहब को तो क्या था कि उन्हें तो एक तरह से आदत पड़ चुकी थी उस तरह का खाना खाने की, लेकिन रानी को उनकी इस, इससे नुकसान हुआ। लेकिन रानी दुर्धरा खाए गए भोजन में जहर ने जैसे ही काम करना शुरू किया वैसे ही रानी बेहोश हो गई और थोड़े समय बाद ही उनकी मौत हो जाती है। जब इस बात की जानकारी चाणक्य को हुई तो उन्होंने रानी के गर्भ में पल रहे नवजात बच्चे को बचाने के लिए अपनी बुद्धिमान नीति का इस्तेमाल कर अपना पेट खोल दिया और उनका सॉरी उनका पेट खोल दिया रानी को और बच्चे को निकाला।
इस बच्चे का नाम बिंदुसार था। क्या था? बिंदुसार रखा गया, जिसे बड़ा होने पर मौर्य साम्राज्य का उत्तराधिकारी भी बनाया गया। वहीं चाणक्य ने कुछ सालों बाद बिंदुसार के राजनीतिक सलाहकार के रूप में भी काम किया। आप समझ सकते हैं कि उस समय भी इतनी व्यवस्था थी कि एक रानी मर जाती है, उसके पेट से बच्चे को जिंदा निकाल लिया जाता है। आप क्या कर सक, कह सकते हैं कि उस समय हॉस्पिटल इस तरह के हो, हो गए होंगे, यानी कि चाणक्य को बहुत बुद्धिमान कहा जा सकता है। आप सोचिए कि तेईस सौ साल पहले इतनी कला थी, इतना दिमाग था उनके पास कि एक स्त्री मर जाती है, उसके बाद उसके पेट से जीवित बच्चा निकाल लिया जाता है। आज के डॉक्टरों को आप देखिए। अब बात करें चाणक्य की अगर अंतिम सफर की, यानी कि मृत्यु की, यानी कि इनके मरने की, तो 275 ईसा पूर्व में चाणक्य की मृत्यु हो गई। चाणक्य की मौत भी उनके जन्म की तरह कई रहस्यों से घिरी हुई है। ये तो स्पष्ट है कि महान दार्शनिक और विद्वान में अपना लंबा जीवन व्यतीत किया, लेकिन इस बारे में कुछ भी स्पष्ट नहीं कहा जा सकता है कि उनकी मौत आखिर कैसे हुई। एक पुराणिक कथा के मुताबिक एक जंगल में खाना पीना त्याग कर अपना शरीर त्याग दिया था, जबकि अन्य पौराणिक कथाओं के मुताबिक चंद्रगुप्त मौर्य के पुत्र बिंदुसार के शासनकाल के दौरान राजनीतिक षड्यंत्रों की वजह से महान विद्वान चाणक्य की मौत हो गई थी। एक और इनके बारे में यही कहा जाता है कि जो बिंदुसार के और भी मंत्री हुआ करते थे, उन्होंने कहा कि तुम्हारी माँ को इनने जहर देकर मार डाला, लेकिन हकीकत कुछ और थी। क्या थी? हकीकत और थी। तो बाद में कहते हैं कि बिंदुसार मनाने के लिए गए हैं चाणक्य को, लेकिन चाणक्य प्रण ले लिए थे। और आप समझते हैं कि एक शुद्ध जो ब्राह्मण होता है, मतलब कोई भी विद्वान होता है जो सच्चाई पर हमेशा चलता रहता हो, अगर वो एक बार अपना जो भी प्रतिज्ञा ले ले उसे पूरा करके ही रहता है। तो यही हुआ। चलिए, जो भी रही हो इनकी मौत जिस तरह से भी रही हो, आपको दो चार ही पॉइंट याद रखना है इनकी मौत में भी। अगर हम लोग इनके जीवन के सम्मान की बात, सम्मान की बात करें इनके लिए, तो विलक्षण प्रतिभा से धनी चाणक्य के सम्मान नई दिल्ली में, सम्मान में नई दिल्ली में राजनयिक इनक्लेव का नाम चाणक्य के नाम पर चाणक्यपुरी रखा गया। इसके अलावा भी अन्य जगहों और संस्थानों के नाम पर नाम भी चाणक्य के नाम पर रखे गए हैं। चाणक्य कई टेलीविजन सीरीज और किताबों के भी विषय हैं, आप लोग देखते रहते हैं ना। कई स्कूलों का नाम भी चाणक्य रख दिया जाता है, कई कोचिंगों का नाम भी चाणक्य रख दिया जाता है। याद रखिए, लेकिन नाम रखने से कुछ कोई चाणक्य नहीं बन सकता है, समझ रहे हैं आप लोग। महान विद्वान चाणक्य की एक विकसित राज्य के लिए अवधारणा। कहने का मतलब यह है कि महान विद्वान की नज़र में एक विकसित राज्य की अवधारणा किस तरह से होती है। महान दार्शनिक और विद्वान चाणक्य ने कुशल राज्य की स्थापना करने के लिए अपने विचार व्यक्त किए थे। उनकी अवधारणा के मुताबिक एक कुशल राज्य के लिए राजा और प्रजा के बीच पिता और पुत्र जैसा संबंध होना चाहिए।
ये आपको देखने को मिलता है? बिल्कुल नहीं कहेंगे आप लोग कि देखने को मिलता है। आज सोचिए कि आपका अगर बेटा बीमार हो जाए तो आपकी जान निकल जाती है। और अभी राजा, राजा का मतलब है नेता से। आपके देश के नेता की हालत सोचिए। एक समय हुआ करता था कि एक नेता के कार्यकाल में रेल मंत्री रहते हुए एक दुर्घटना हो जाती है Railway की, वो अपना इस्तीफा तुरंत दे देते हैं और बड़े शर्म से कहते हैं कि मुझे शर्म है, बहुत जली मतलब माफ़ी मांगते हैं जनता से। लेकिन आज के राज नेताओं को देखिए, खून पर खून पीते जा रहे हैं जनता का, फिर भी माफ़ी मांगने का कोई नाम नहीं है। तो यहाँ कहने का मतलब है कि जनता का, और अगर जनता के लिए आपको खून भी बहाना पड़े तो एक पल सोचे बिना आपको बहा देना चाहिए। वो होता है नेता हमारा। आज के नेताओं को नेता मत कहिए, इन्हें तो उसी तरह से कह सकते हैं कि आप नौकरी, आप मेहनत करते हैं कि एक नौकरी मिले और पैसा कमाऊं, अपना परिवार चलाऊं, ये भी वही काम कर रहे हैं। कौटिल्य के राज्य की नीति में यह कहा, कहा है कि राज्य का निर्माण तब हुआ, तब हुआ जब मत्स्य न्याय के कानून से तंग आकर लोगों ने मनु को अपना राजा चुना और अपनी खेती का छठवां भाग और अपने आभूषण का दसवां भाग राजा को देने को कहा। राजा इसके बदले में प्रजा की रक्षा और समाज कल्याण का उत्तरदायित्व संभालता था। चाणक्य के राज्य के शासक को लेकर क्या, यानी कि नेता को लेकर उन्होंने क्या कहा? विलक्षण प्रतिभा के धनी और महान चाणक्य, विद्वान चाणक्य ने अपने महान विचारों और ज्ञान के बल पर, पर कहते थे कि प्रजा के सुख में ही राजा का सुख होना चाहिए, प्रजा के हित में ही राजा का हित निहित होना चाहिए। इसके लिए राज्य के शासक को इसके लिए पहले ही शिक्षित किया जाना चाहिए ताकि वो एक अच्छे राज्य का निर्माण करने योग्य बन सके और राज्य का विकास कर सके। आप समझिए कि अगर आज एक अच्छा नेता होता जिसमें इंसानियत होती है, अपना धर्म होता जिसका, तो लॉकडाउन के चक्कर में जिस तरह से गरीब मर रहा था, पिस रहा था, लाचार था पूरी तरह से, तो उस समय आप सोचिए कि वो अपने पद से इस्तीफा दे देता और रोड पर उतर आता। आप यहीं से सोचिए कि आपके यहाँ उत्तर प्रदेश का ही आप लोग ले लीजिए कि यहाँ आपके 80 सांसद हैं लोकसभा में, ठीक है, 31 आपके राज्यसभा में सदस्य हैं, 403 के करीब आपके विधायक हैं, ठीक है। अगर ये सभी लोग मदद करते गरीबों की कोरोना महामारी के टाइम, तो मुझे नहीं लगता है कि कोई व्यक्ति भूख से मरता, कोई व्यक्ति रोड पर किसी माँ को जन्म देने, बच्चे को जन्म देने की नौबत आती।
अगर ये अपना नेता धर्म निभाते तो कभी इस तरह की परिस्थिति ना बनती। और जो युवा होते हैं नेता, आप देखते हैं फेसबुक पर महामंत्री, फिर ये मंत्री, वो मंत्री, फलाने मंत्री, कोई भी आपका देश का कोई भी नेता छोटे तबके से लेकर ऊपर के तबके तक का कोई भी बाहर नहीं दिखा आपको रोड पर गरीबों की मदद करते हुए। हाँ, समाज सेवी संगठन और समाज सेवियों ने बहुत मदद की गरीबों की, समझ रहे हैं। लेकिन हमारे जो भी नेता हैं पूरी तरह से अपना धर्म भूल चुके हैं, फिर भी हम लोग खुश हैं। चाणक्य के चाणक्य के मुताबिक एक अच्छे शासक बनने की प्रक्रिया मुंडन संस्कार से शुरू की की जानी चाहिए। सबसे पहले राज्य के शासक को वर्णमाला और अंकमाल का अभ्यास कराना चाहिए। वहीं जब शासक को इसकी समझ हो जाए तो उसे दंड नीति का ज्ञान भी कराना चाहिए, तभी वह एक कुशल शासक बन सकता है। चाणक्य ने अपनी इन्हीं नीतियों में से चंद्रगुप्त मौर्य के बाल्यकाल से ही एक अच्छे शासक के रूप में शिक्षित किया था। और आज के शासकों को आप देखिए कि इन्हें छोटे स्तर से यानी कि शिक्षा की बात की जा रही है, यहाँ आपके पढ़े लिखे मतलब आप सोचिए कि अगर आपको कांस्टेबल भी बनना है तो दसवीं कम से कम दसवीं पास आपको होना चाहिए। और एक प्रधानमंत्री बनना है, अगर देश का राष्ट्रपति बनना है तो इस तरह की कोई योग्यता नहीं। आठवीं फेल को भी आप लोग सांसद बनते हुए देखते हैं, समझ रहे हैं आप लोग, ये हालत है। अब सोचिए दसवीं आठवीं फेल है कोई नेता और अगर वो देश को संभालता है तो देश की तरक्की किस तरह से होगी, किस तरह से गड्ढे में जाएगा देश, आप लोग समझ सकते हैं बेहतर। वहीं चाणक्य से शिक्षा लेकर और उसके कुशल मार्गदर्शन में चंद्रगुप्त ने सिकंदर को पराजित ही नहीं किया, बल्कि अपने कार्यकौशल और बौद्धिक कौशल से एक अच्छे शासक बने और चंद्रगुप्त के मौर्य साम्राज्य का वर्णन इतिहास के पन्नों पर भी अंकित है। आज भी हम लोग उनके बारे में पढ़ते हैं, समझ रहे हैं। चाणक्य नीति के मुताबिक एक कुशल शासक के गुण की अगर बात करें हम लोग, चाणक्य नीति के मुताबिक राज्य का शासक कुलीन होना चाहिए, तभी वह एक अच्छे राज्य का निर्माण करने में सजग हो सकेगा। अच्छे शासक के बिना अच्छे राज्य का निर्माण कभी नहीं हो सकता है। किसी भी राज्य के शासक का शारीरिक रूप से ठीक होना बेहद जरूरी है, क्योंकि आज अगर राजा स्वस्थ होगा स्वस्थ होगा तभी तो अपनी प्रजा के अच्छे से ध्यान रख सकेगा। चाणक्य नीति के मुताबिक एक राज्य के शासक को हमेशा अपनी प्रजा के हितों का ध्यान रखना चाहिए और उसके लिए लड़ना चाहिए। और आज के आप लोग नेताओं से कंपैरिजन मतलब तुलना कीजिए तो आप देखेंगे कि जमीन आसमान का फर्क आपको दिखाई दे रहा है।
आज के नेताओं को आप नेता मत कहिए, ये आपकी मदद करने के लिए नहीं आए हुए हैं जी, ये अपना पेट भरने के लिए आए हुए हैं। आप समझ सकते हैं, आप देखिए हमारी सेना देश के मामलों में राष्ट्रीय मुद्दों को देखने के लिए हमारी सेना खड़ी हुई है। विदेशी जो भी आपके आतंकवादी हैं या फिर कोई भी व्यक्ति है, उनसे लड़ने के लिए हमारी सेना है ना। हमें अपनी राष्ट्रभक्ति इसमें नहीं दिखाना है कि सेना के कामों में हस्तक्षेप करना है। वो जो कहीं कर रही है अच्छा कर रही है, हमसे बेहतर कर रही है, नेताओं से भी बेहतर कर रही है वो सेना। अब राम मंदिर बनना है, मस्जिद बनना है, हिंदू मुस्लिम पर वोट देना है, ये छोड़िए, इस तरह की राजनीति कभी देश को आगे नहीं ले जा सकती है। राम मंदिर बनना अच्छी बात है, चलिए बन जाने दीजिए, समझ रहे हैं। तो वो सुप्रीम कोर्ट है ना उसका फैसला करने के लिए, बड़े-बड़े आपके धर्म गुरु है ना उसका फैसला करने के लिए। अगर आप सोचें उस पर वोट दे दें और इस तरह से आपको देश को तरक्की मिल जाए, कभी नहीं मिल सकती। आप सोचिए कि आप अपने देश के लिए एक बहुत बड़ा मशीन गन हो, फिर चाहे हेलीकॉप्टर हो, फिर चाहे आप किसी भी तरह के बारूद का काम हो, ये हम लोग बहुत बड़े स्तर पर आयात करते हैं। वही चाइना को देखिए, उसके घर के अपने सब कुछ सामान है, तो इसीलिए हमसे वो आगे है। आप यहीं से अंदाज़ा लगा लीजिए कि आपके यहाँ अगर पाँच फ़ोन बिक रहे हैं एक दिन में, तो उनमें से चार फ़ोन चाइनीज कंपनी के बिक रहे हैं। तो हम चाइना से बराबरी कर सकते हैं? कभी नहीं कर सकते हैं। और एक ही समय में हम लोग आज़ाद हुए, हम लोग उन्नीस सौ सैंतालीस में आज़ाद हुए और चाइना आपका उन्नीस सौ उनचास में, यानी कि दो साल आपके बाद आज़ाद होता है। फिर भी आप देखिए कि आज विकसित देशों की सूची में जा खड़ा हुआ है, अमेरिका को भी टक्कर दे रहा है। और आज हम देखिए हमारी हालत क्या है, पाकिस्तान से उलझे पड़े हुए हैं हम लोग, नेपाल से उलझे पड़े हुए हैं हम लोग। एक दिन नेपाल हमारा कितना अच्छा सहयोगी हुआ करता था, आज वो भी हमारे विरोध में जाकर चिल्लाने लगा है। तो ये हमारे नेताओं की असफल नीति ही तो रही है जो आज हमें भुगतने पड़ रही है। चाणक्य का राज्य को लेकर कथन भी याद रखिए, जिस प्रकार दीमक लगी हुई लकड़ी जल्दी ही नष्ट हो जाती है, उसी प्रकार राज्य के शासक के अशिक्षित होने पर राज्य का कल्याण नहीं कर सकता है। अब आप समझ में आया कि दिल्ली का मुख्यमंत्री, याद रखिए जितना दिल्ली का मुख्यमंत्री पड़ा हुआ है, इतना कोई भी हमें नहीं लगता है कि आपके देश का किसी भी नेता का अच्छा मतलब इतना पड़ा होगा, या फिर कोई आपका मुख्यमंत्री हो इतना पड़ा हो देश में, क्योंकि एक, एक अधिकारी रहा है, ias अधिकारी रहा है, इनकम टैक्स में रहा है, तो वो तो अगर पैसा छापना चाहता तो कितना भी छाप लेता, समझ रहे हैं। वो जिन मुद्दों को लेकर आया है, मुझे सबसे अच्छी बात उस समय लगी जब वो सबके सामने आकर उसने कहा कि अगर मैंने काम किया हो तो ही वोट देना मुझे, वरना मत वोट देना। ऐसा पहला व्यक्ति हमने जिंदगी में पूरे संसार में देखा है जो खुद कह रहा है कि हमें वोट मत दीजिए अगर मैंने काम नहीं किया है, चुनाव से पहले कह रहा है वो। और यहाँ सोचिए हम लोग हिंदू मुस्लिम मुद्दे पर ही पूरा चुनाव खत्म कर देते हैं।
इसलिए हम देखते हैं कि हमारे बच्चे भी अशिक्षित हैं और आने वाली उनकी पीढ़ी भी अशिक्षित बनी रहेगी। आज हॉस्पिटलों की हालत देखिए आप लोग कि किस तरह से आदमी हॉस्पिटल में, सरकारी हॉस्पिटल में जाने से अच्छा है कि घर में जाना, मर जाना पसंद करता है। तो ये हमारी ही कर्म है। और आपको लगता है कि हम लोग भगवान को मानते हैं, लेकिन मुझे नहीं लगता है कि भगवान हम लोगों को माफ़ करते होंगे। अगर आप सोचिए कि आज हम जी लें शायद किसी की गुलामी करके, लेकिन इतना क्लियर है, मैं कहता हूँ अगर भगवान होते हैं तो वो हमें नगर, नरक में जरूर भेजते होंगे, पूरा बदला लेते होंगे जितना हम लोग गलत कर रहे हैं। तो आप सोचिए कि आपको अन्ना हजारे ने शिक्षा का अधिकार दिया, सूचना का अधिकार दिया, लोकपाल दिया, आपको लोकपाल दे लिया उसने, आपको सूचना का अधिकार दे दिया, अब चुपचाप आप बैठे हुए हैं। आपको मांगना चाहिए ना कि आपके क्षेत्र में जो काम हो रहा है उसकी सूचना लेनी चाहिए, क्योंकि पैसा तो आपका ही है ना, आपके देश का ही है, आपकी जनता, जनता का ही पैसा है। लेकिन हम कहते हैं हमें क्या मतलब, अगर बगल में गरीब पिट रहा है तो हमें क्या मतलब है, किसी की माँ बहन को कोई छेड़ रहा है तो वहाँ भी हमें क्या मतलब है। जब हमारी खुद पर आती है, बीतती है, तब हमें मालूम चलता है कि आखिर ऐसा भी होता है। तो जितना जागरूक हो सके हो जाइए, तभी देश तरक्की कर पाएगा। चाणक्य नीति के मुताबिक सात राज्य के सात सूत्र होने चाहिए। कौन कौन से? चाणक्य ने राज्य को चार हिस्सों में बांटा। कौन कौन से हैं? भूमि, जनसंख्या, सरकार, संप्रभुता। चाणक्य ने राज्य के तत्वों की तुलना मानव शरीर से की है। राजा, राजा राज्य का प्रथम नागरिक होता है। उसको कुलीन, बुद्धिमान, बलवान और युद्ध कला में आगे होना चाहिए ताकि एक अच्छे राज्य का निर्माण हो सके और राज्य की प्रजा का विकास हो सके। मंत्री, मंत्री शासक की आंख होते हैं। जैसे आंख के बिना मनुष्य के शरीर का होना बेकार है, वैसे ही चाणक्य ने अपनी नीति द्वारा राज्य में मंत्री के महत्व को समझाया। इसके साथ ही राज्य का मंत्री ईमानदार, चरित्रवान होना चाहिए। एक पहिए की गाड़ी की भांति राजकाज भी बिना सहायता से नहीं चलाया जा सकता है। इसलिए राज्य के हेतु सुयोग्य अमात्यों की नियुक्ति करने के लिए उनके परामर्श का पालन होना चाहिए, यानी कि मंत्री का। जनपद, चाणक्य ने अपने विद्वंत नीतियों से जनपद के को मानव शरीर का तीसरा अंग बताया और कहा कि जनपद राज्य की जांघ और पैर होते हैं, जिस पर राज्य का अस्तित्व टिका होता है, पूरा राज्य टिका होता है। जैसे जांघ पर पैर के बिना मानव शरीर की संरचना बेकार है, वैसे ही जनपद के बिना राज्य का निर्माण अधूरा है। इसलिए एक शासक को राज्य के जनपद के विकास पर उचित ध्यान देना चाहिए। वहीं कौटिल्य के मुताबिक एक जनपद की स्थापना ऐसी होनी चाहिए जहां यथेष्ट अन्न ही की पैदावार हो और मेहनती किसान हो जिसकी अच्छी फसल की पैदावार हो और अच्छे और शुद्ध स्वभाव वाले लोग हों। आप समझिए कि उस समय भी किसानों का अच्छा ख्याल रखा जाता था। आज सोचिए, आज आप लोग देख रहे होंगे कि सबसे ज़्यादा हमारे किसान भाई आत्महत्या करते हैं। कुछ सालों में आपने देखा है किस तरह से किसानों ने आपके सुसाइड किया है, आत्महत्या की है, आप लोग उससे परिचित हैं। फिर भी हम चुप बैठे हुए हैं। चलिए देखते हैं कब तक चुप बैठे रहेंगे। दुर्ग यानी कि किला। हर राज्य में ऐतिहासिक किले का निर्माण किया जाता है जिससे किसी भी राज्य की पहचान होती है। महान दार्शनिक और बुद्धिमान चाणक्य ने किले को राज्य की बाहें बताया, जिसका काम राज्य की रक्षा के लिए होता है, जो युद्ध के समय राज्य को बचाने में उसकी मदद करे। चाणक्य ने इसके इसमें जल, पहाड़, जंगल, मरुस्थल आदि को शामिल किया है। इसके साथ ही चाणक्य ने चार प्रकार के दुर्ग की व्याख्या भी की है। किले का काम उस समय क्या हुआ करता था कि आपने देखा होगा बड़े-बड़े किले बनाए जाते थे, तो क्या होता था कि उस समय जनता को, जनता बाहर फैली रहती थी, आप देखते थे क्षेत्रों में, तो इन उनको इकट्ठा करके उसमें अच्छे से सुरक्षित रख दिया जाता था। उसके बाद राजा युद्ध करने के लिए बाहर निकलते थे, इससे जनता की सुरक्षा भी बनी रहती थी और युद्ध का युद्ध जीत लेते थे। इसमें चार प्रकार के आपके इन्होंने दुर्ग की व्याख्या की। इसमें आपको दिख रहे होंगे औदिक, औदिक दुर्ग, इस दुर्ग के चारों ओर पानी भरा होता था। पर्वत दुर्ग, इसके चारों ओर पर्वत या फिर चट्टानें होती थी। धनवन दुर्ग, इसके चारों ओर ऊसर भूमि होती थी जहाँ ना जल और ना ही घास। वन दुर्ग, इसके चारों ओर वन एवं दलदल पाए जाते थे। ये आपके चार प्रकार के दुर्ग थे यानी कि किले। अब बात करें राजकोष। बुद्धिजीवी चाणक्य ने राजकोष को राज्य के शासक के मुख्य के समान बताया, क्योंकि कोष यानी कि पूंजी, जिसके बिना किसी राज्य की कल्पना भी नहीं की जा सकती है। आप सोचिए कि बिना पैसे की, बिना अर्थव्यवस्था के क्या सर किसी देश की बात की जा सकती है? कभी नहीं। इसके साथ ही राज्य को चलाने के लिए और दूसरे देश से युद्ध और प्राकृतिक आपदाओं से बाहर निकलने के लिए कोष की यानी कि पैसे की जरूरत होती है। कौटिल्य ने इसकी महत्ता को स्वीकारते हुए कहा है कि धर्म, धर्म, अर्थ और काम, इन तीनों में से अर्थ सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण है, या यूं कहा जाए कि अर्थ दोनों का आधार स्तंभ है। फिर आती है आपकी सेना। कई विषयों के जानकार और महान बुद्धिमान चाणक्य ने सेना को राज्य का सिर बताया है। कहा है कि राज्य की रक्षा में बल और सेना का अहम रोल होता है। फिर आपका मित्र यानी कि फ्रेंड। आज के फ्रेंड से मत तुलना करने लगिए। आज के फ्रेंड में और उस समय के फ्रेंड में ज़मीन आसमान का फर्क होता है। होंगे अभी भी, मैं ये नहीं कहता हूँ कि देखिए अच्छे लोगों की अभी कमी नहीं है, कई अच्छे लोग आपको मिल जाएंगे, कई अच्छे नेता मिल जाएंगे, तो उनकी बात अलग हो जाती है। उन्हें आप लोग अगर आपकी ज़िंदगी में, मैं तो कहता हूँ कि वफादार दोस्त है तो आप उसको भगवान मानिए, उसकी पूजा कीजिए। मैं तो यही करता हूँ, क्योंकि इस समय अगर आप उजाला लेकर, यानी कि कहते हैं ना कि एक वो लालटेन होती थी, अगर लालटेन भी लेकर निकले तो वफादार दोस्त मुल्क मिलना मुश्किल है। आपको अगर वफादार मित्र मिला हुआ है, फिर वफादार पत्नी मिली हुई है, या वफादार कोई भी बेटा मिला हुआ है, तो आप लोग उसकी कदर कीजिए, ठीक है, क्योंकि इस समय वफादार व्यक्ति ढूंढ पाना मुश्किल है। मित्र की बात करें तो राज्य की मानव शरीर से तुलना करते हुए चाणक्य ने दोस्त और मित्रों के राज्यों के कान बताए और कहा कि जब राज्य के किसी राज्य किसी के खिलाफ युद्ध करता है तो उस समय दोस्त ही मदद करते हैं। इसके साथ ही कौटिल्य ने राज्य के विकास के लिए भी मित्रों की महत्ता की व्याख्या की है। कौटिल्य के मुताबिक मित्र ऐसा होना चाहिए जो वंश परंपरा परंपरागत हो, उत्साही आदि शक्तियों से युक्त तथा जो समय पर सहायता कर सके। इस समय आप देखते हैं कि दोस्त क्या होते हैं, कि अगर आपका वक्त सही चल रहा है तो सब आपके साथ है, और आपकी अगर वक्त खराब है यानी कि समय खराब चल रहा है तो सब आप लोग साथ मांगेंगे तब भी आपको साथ नहीं दिया जाएगा। चाणक्य नीति के मुताबिक अगर राज्य के कामों की बात करें तो महान दार्शनिक, समाजसेवी, अर्थशास्त्री, राजनीतिक शास्त्र के विद्वान राज्य को सामाजिक जीवन में सर्वश्रेष्ठ मानते हैं। चाणक्य के मुताबिक राज्य का काम केवल शांति और सुरक्षा तक ही सीमित नहीं है, बल्कि राज्य के विकास में भी ध्यान देना चाहिए। अब उसी तरह है कि आप सोचिए कि हिंदू मुस्लिम को लड़वाना या फिर किसी खास पर्टिकुलर राजनीति करना समूह पर, ये नेताओं का काम नहीं है। नेताओं का काम है कि देश में एकता अखंडता बनाए रखना और देश के विकास को ऊंचाइयों पर ले जाना, यही नेताओं का काम होता है। चाणक्य के मुताबिक किसी राज्य में सुरक्षा संबंधी काम, स्वधर्म का पालन, सामाजिक काम समेत जन कल्याण के काम होते रहना चाहिए ताकि एक विकसित राज्य का निर्माण हो सके और इसका फायदा वहाँ की जनता को मिल सके। कौटिल्य ने कहा है कि बल ही सत्ता और अधिकार है, इन साधनों के द्वारा ही साध्य की साध्य प्रसन्नता है। अगर हम लोग विष्णुगुप्त यानी कि चाणक्य की विदेश नीति की बात करें तो आज हम लोग देखते हैं विदेश नीति, विदेश मंत्रालय। तो आप सोचिए आज से तेईस सौ साल पहले भी विदेश विदेशी नीतियाँ हुआ करती थी, नीतियाँ बनती थी विदेशों के लिए। विष्णुगुप्त कहलाए जाने वाले चाणक्य की विदेश नीति इस प्रकार है। संधि, महान विद्वान चाणक्य ने अपनी विदेश नीति में संधि को महत्वपूर्ण जगह दी। उन्होंने संधि कर शत्रु को कमजोर बनाने की बात कही है। आप लोग सुनते रहते हैं ना कि अमेरिका से ये संधि हुआ, ये समझौता हुआ, उसी की बात की जा रही है। चाणक्य के मुताबिक राज्य और देश में शांति के लिए दूसरे देश के राजा या फिर शासक के साथ संधि की जाती है जो ज़्यादा शक्तिशाली हो, जिसका मतलब शत्रु को कमजोर बनाना है। विग्रह, आचार्य चाणक्य ने अपनी विदेश नीति में कहा है कि विग्रह का मतलब होता है कि शत्रु के खिलाफ रणनीति बनाना।
यान, आचार्य चाणक्य ने अपनी विदेश नीति में युद्ध घोषणा किए बिना युद्ध की तैयारी करना भी शामिल किया। आसन, चाणक्य ने अपनी विदेश नीति में तटस्थता की नीति का पालन करने को भी शामिल किया है। आत्मरक्षा, चाणक्य की विदेश नीति के मुताबिक किसी राज्य का राजा अपनी आत्मरक्षा के लिए किसी दूसरे राजा से मदद मांग सकता है। दोदी भाव, एक राजा से शांति की संधि करके अन्य के साथ युद्ध करने की नीति करना, ये आपकी दोदी भाव है। तो ये कहानी थी आपके चाणक्य साहब की। अब लास्ट में उनके जीवन को कुछ सफल, जीवन को कुछ सफल बनाने के लिए जो चाणक्य ने बात की है, यानी कि चाणक्य ने कुछ आपके लिए, आपकी ज़िंदगी में सफल होने के लिए कुछ आपको विचार दिए हुए, उनके बारे में जान लीजिए। ऋण, शत्रु, रोग को कभी भी छोटा नहीं समझना चाहिए, हो सके तो इन्हें हमेशा समाप्त ही रखना चाहिए। समझ रहे हैं? आलसी मनुष्य का ना तो वर्तमान का पता होता है, ना ही भविष्य का ठिकाना। आप आलसी हैं अगर, आप समझ सकते हैं कि आपकी स्थिति क्या है। भाग्य भी उन्हीं का साथ देता है जो कठिन से कठिन स्थितियों में भी अपने लक्ष्य के प्रति अडिग बने रहते हैं। याद रखिए, भाग्य के भरोसे ठीक है, आपका भाग्य आप मान रहे हैं, अगर मानते हैं इस तरह के भाग्य को तो ठीक है, लेकिन अपना कर्म करिए तो आपको हो सकता है कि जल्दी सफलता मिल जाए। ठीक है, नसीब के सहारे चलना अपने पैरों पर कुल्हाड़ी मारने के बराबर है। ऐसे लोगों को बर्बाद होने में वक्त भी नहीं लगता है। अब आप मेहनत कर नहीं रहे हैं, आप बैठे हैं कि हमारा नसीब अच्छा है, ऐसा हो जाएगा वैसा हो जाएगा, तो आप समझ सकते हैं कि इसका परिणाम आपको भुगतना पड़ता है। जो मह जो मेहनती हैं वे कभी गरीब नहीं हो सकते हैं, और जो लोग भगवान को हमेशा याद रखते हैं उनसे कोई पाप नहीं हो सकता है, क्योंकि दिमाग से जागा हुआ व्यक्ति हमेशा निर्दय होता है। अच्छे आचरण से दुखी, अच्छे आचरण से दुखों से मुक्ति मिलती है। विवेक से अज्ञानता को मिटाया जा सकता है और जानकारी से भय को दूर किया जा सकता है। संकट के समय हमेशा बुद्धि की ही परीक्षा होती है। बुद्धि है ही हमारे काम आती है संकट की घड़ी में। अन्न के अलावा किसी भी धन का कोई मोल नहीं है। भूख से बड़ी कोई शत्रु भी नहीं है। आप समझते हैं ना, जब आप भूख के लिए ही तो सभी कई बड़े बड़े अपराध भी कर देते हैं। विद्या ही निर्धनता का धन होता है। यह ऐसा धन है जिसे कभी चुराया नहीं जा सकता है, इसे बांटने पर हमेशा बढ़ता है। ज्ञान की बात की जा रही है। किसी भी कार्य को करने के लिए पहले खुद से ये तीन प्रश्न जरूर पूछ ले। मैं यह क्यों कर रहा हूँ, इसका क्या परिणाम होगा, क्या मैं इसमें इसमें सफल हो पाऊँ हो जाऊँगा। अगर सोचने पर आपके प्रश्न के उत्तर मिल जाएं तो समझिए आप सही दिशा में जा रहे हैं। लेकिन आपने देखा है कि कई लोग काम शुरू कर देते हैं, उन्हें मालूम ही नहीं रहता है कि क्या कर रहे हैं, आखिर वो किस लिए कर रहे हैं, क्या इसका परिणाम रहेगा इसका।
तो कोई भी काम करने से पहले उसके परिणाम क्या रहेंगे और आपका उसमें मन है या नहीं, या ज़बरदस्ती से कर रहे हैं आप लोग, तो इसे अच्छे से सोच लेंगे लिया करिए। फूलों की सुगंध हवा से केवल उसी दिशा में महकती है जिस दिशा में हवा चल रही हो, जबकि इंसान के अच्छे गुणों की महक चारों दिशाओं में फैलती है। उस स्थान पर एक पल भी नहीं ठहर, ठहरना चाहिए जहां आपकी इज्जत ना हो, जहां आप अपनी जीविका ना नहीं चला सकते, जहां आपको कोई दोस्त नहीं हो, और ऐसी जगह जहां जहां ज्ञान की तनिक भी बातें ना हो, वहां आपको अपनी बातें नहीं रखनी चाहिए। वो कहते हैं ना कि जहां आपका सम्मान ना हो वहां मत जाइए, समझ रहे हैं? और जहां कोई पढ़ा लिखा ना हो, जहां अपनी अपनी बात फेंकती जा रही हो, जहां कोई बात का मतलब ना हो आपके कहने का, वहां अपना मुँह मत खोलिए कभी। जो व्यक्ति श्रेष्ठ होता है वो सबको ही अपने समान मानता है। अगर आप महान हैं तो आप सामने वाले को भी अपने जैसा ही मानेंगे। लेकिन आज आप देखते हैं कि एक में थोड़ा से किसी में ज्ञान आ जाता है तो वो दूसरे को तुच्छ समझने लगता है। अभी भी देखते हैं कि आप किसी को भरोसे तोड़ दें या किसी को आप क्या करेंगे, वो चुप बैठा रहेगा। तो याद रखिए वो हो सकता है चुप इसलिए बैठा हो क्योंकि आपसे रिश्ता निभा रहा हो। ऐसा नहीं है कि वो बेवकूफ़ तो है नहीं है कि वो आप आपकी आपको ना समझ पाया हो। तो वही हाल है कि धागे का भी, भी उतना ही कर्तव्य था और उन जो उसमें वो आपकी माला में जो लगे हुए थे छल्ले, उनका भी उतना महत्व था। तो धागा टूट गया तो मतलब धागे ने अपना रोक दुख नहीं जाया किया, यानी कि दुख अपना नहीं बताया। और छल्लों को आप देखिए कि फैल जाते हैं, अपना दुख बताने लगते हैं। शिक्षा ही हमारा सबसे परम मित्र है। शिक्षित व्यक्ति हर जगह सम्मान पाता है। दूसरे व्यक्ति के धन का लालच करना नाश का कारण है। यानी कि ये तो मैं भी कहता हूँ कि देखिए, हमेशा आपके पास अगर दस रुपये हैं तो उसी में खुश रहने की आदत रखिए। अगर आपके अंदर संतुष्टि नाम की कुछ चीज़ है तो आप सब कुछ ज़िंदगी में पा लेंगे। लेकिन आप सोचें अगर संतुष्टि नहीं है तो मुझे नहीं लगता है कि आप ज़िंदगी में खुश रह सकते हैं। व्यक्ति हमेशा हमें गुणों से ऊंचा, व्यक्ति हमेशा हमें गुणों से ऊंचा होता है। उसे स्थान पर बैठने से कोई व्यक्ति ऊंचा नहीं हो जाता। हमेशा खुश रहना दुश्मनों के दुखों का कारण बनता है। खुश, खुद का खुश रहना उनके लिए सबसे ज़्यादा सजा है। आप देखते हैं कि कई आपके ऐसे भी दोस्त दुश्मन होते हैं कि आप हंसिए, उनका उन्हें सज़ा मिल जाती है इतना ही से, तो आप खुश होइए ना, क्या फ़र्क पड़ता है। अपने गहरे राज किसी से प्रकट नहीं करना चाहिए, क्योंकि वक्त आने पर हमारे यही राज भी दूसरे के सामने खोल सकते हैं। एक पिता के रूप में बच्चों को हमेशा अच्छे बुरे की सीख जरूर देनी चाहिए, क्योंकि हर तरह से समझदार व्यक्ति ही समाज में सम्मानित होता है। ये हमेशा याद रखिए कि आपके अगर बच्चों आप जन्म देने की औकात रखते हैं। मेरा औकात का कहने का मतलब आपकी बुराई नहीं करना है या आपको नीचा दिखाना नहीं है। इतना कहता हूँ कि अगर हमारी औकात नहीं है बच्चों को अच्छे संस्कार देने की, अच्छा बोला बत-, बताने की, ज़िंदगी के बारे में सिखाने की, इंसानियत उनके अंदर बसाने की, तो हम जन्म ही मत दीजिए, ठीक है। अगर आप जन्म देते हैं तो बच्चों को अच्छा क्या है, गलत क्या है, उसके बारे में सिखाइए, वरना अंधभक्त आप लोग पैदा करते रहेंगे और देश को इसी तरह बर्बाद होता रहेगा। कम से कम उन्हें इतना तो पढ़ा दीजिए कि वो सही गलत का फैसला करने लगे कि सही क्या है, गलत क्या है। बुद्धिमान व्यक्ति यदि किसी मूर्ख व्यक्ति को समझाने का प्रयास कर रहा है, इसका मतलब है कि वह अपने लिए परेशानी बनने की तैयारी कर रहा है। तो एक कुछ आपके कौटिल्य साहब के विचार थे जो आपकी ज़िंदगी में भी काम आ सकते हैं। महान दार्शनिक, विलक्षण प्रतिभा के धनी आचार्य चाणक्य, एक प्रखर विद्वान, दूरदर्शी और दृढ़ संकल्पी अर्थशास्त्री, राजनीति के ज्ञाता और भारतीय इतिहास के प्रखर कूटनीतिज्ञ माने जाते हैं। महान मौर्य वंश की स्थापना का वास्तविक श्रेय कूटनीतिक चाणक्य को ही जाता है। चाणक्य का नाम राजनीति, राष्ट्रभक्ति और जन कार्यों के लिए इतिहास में अमर रहेगा। चाणक्य भारत के इतिहास के एक अत्यंत सबल और अद्भुत व्यक्ति थे। तो मुझे आशा है कि आप लोगों को इससे बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। अगर आपने अच्छे से सुना है और अच्छे से विचार करेंगे तो बहुत कुछ सीखने को आपको मिलेगा इससे। और चाणक्य का नाम हमेशा इतिहास में याद रखा जाएगा। आज हम लोग तेईस सौ साल बाद भी पढ़ रहे हैं। देखिए आगे आप लोग देखते रहेंगे कि हजारों साल, लाखों साल बाद भी इनका नाम बना रहेगा। तो चलिए हम लोग इसी तरह मिलते रहेंगे एक नई Biography यानी कि किसी और के जीवन को, परिचय को देखते रहेंगे हम लोग, जिनसे आप लोगों को सीखने को मिलेगा उन्हीं लोगों की हम लोग Biography कवर करेंगे, ठीक है।